अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पे वेलकम कहती हूँ। आज जो नॉवल हम डिस्कस करने जा रहे हैं उस नॉवल का नाम है The Reluctant Fundamentalist, जिसको mohsin hamid ने लिखा है। ये नॉवल सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है। किस तरह से? क्योंकि इसके अंदर इवेंट डिस्कस किया गया है 9/11 का। ये सेम इवेंट जो राइटर है उनकी लाइफ में भी अकर हुआ था। इस नॉवल में हमें एक करेक्टर देखने को मिलेगा, उस करेक्टर का नाम है चंगेज़। चंगेज़ जो है वो न्यूयॉर्क में होता है, प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से पढ़ता है, अंडरवुड सैमसन में उसकी जॉब हो जाती है, ठीक है, बड़ी लग्जरियस लाइफ गुजार रहा होता है, फाइनेंशियल करियर जो है उसका बड़ा स्मूथ चल रहा होता है। सेम ऐसा ही जो राइटर है mohsin hamid, उनके साथ भी हुआ था। फिर अचानक क्या हुआ, अचानक 9/11 का अटैक हो गया और उस अटैक के बाद चंगेज़ की लाइफ के ऊपर बहुत ज़्यादा असर होता है और यही असर जो है mohsin hamid की लाइफ के अंदर भी हमें देखने को मिला था। उस 9/11 के अटैक के बाद जो mohsin hamid थे ये लंदन गए, वहाँ पे अपनी वाइफ और अपने बच्चों के साथ वापस पाकिस्तान आ गए। फिर इन्होंने अपना 2007 के अंदर ये नॉवल कंप्लीट किया, The Reluctant Fundamentalist, उसको पब्लिश करवाया। राइटर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉवेल्स हैं उनमें से एक का नाम है Moth Smoke, M O T H S M O K E, Moth Smoke. दूसरे का नाम है The Reluctant Fundamentalist और तीसरे का नाम है How to Get Filthy Rich in Rising Asia. ये राइटर के तीन इंपॉर्टेंट नॉवेल्स हैं। अब राइटर के बारे में गपशप कर ली हमने, अब थोड़ा सा टाइटल को देख लेते हैं। टाइटल में क्या बताया गया? फंडामेंटलिस्ट किसे कहते हैं? एक्सट्रीमिस्ट को, तशद्दुद पसंद को। रिलक्टेंट किसे कहते हैं? जो अपने बिलीफ्स के साथ जुड़ा होता है, जो अपनी बेस को, अपनी बुनियाद को नहीं छोड़ सकते, उनको कहते हैं रिलक्टेंट। ठीक है, राइटर ने ये टाइटल कनिंगली यूज किया है। क्यों? क्योंकि राइटर इसके अंदर एक स्टोरी बताने जा रहा है, वो स्टोरी 9/11 के कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई है और उसमें बताया गया है किस तरह से after the attack of 9/11 Muslims के ऊपर लेबल लगा दिया गया था टेररिस्ट का, फंडामेंटलिस्ट का, रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट का। तो राइटर इसमें बताएगा कि वेदर दे वर और दे आर फंडामेंटलिस्ट और नॉट, क्या वो फंडामेंटलिस्ट हैं या थे या नहीं थे। राइटर पूरी स्टोरी नरेट करेगा, नरेट करने के बाद आपको आंसर मिल जाएगा। और इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी यही है कि चंगेज़ जो है क्या वो फंडामेंटलिस्ट था या वो रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट था या वो डिसइल्यूजन्ड हुआ था। डिसइल्यूजन्ड किससे हुआ था? अमेरिकन ड्रीम से। और बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन है, Changez is certainly not a fundamentalist, he is not even a reluctant fundamentalist, he is only disillusioned, disappointed, yes, humiliated.
तो इस व्यू को माइंड में रखते हुए हम लोग इस नॉवल को पढ़ेंगे। अच्छा, अब कुछ फैक्ट्स बता दूं मैं आपको कि नंबर वन जो सेंट्रल इवेंट है इसके अंदर वो नाइन इलेवन का अटैक ही है। नाइन इलेवन का अटैक क्या था इसकी डिटेल मैं आपको बताती हूँ, थोड़ा सा अभी थोड़ा से फैक्ट्स को डिस्कस कर लें। ड्रामेटिक मोनोलॉग में लिखा गया है। ड्रामेटिक मोनोलॉग क्या होता है कि एक पर्सन है, दूसरा उसके सामने बैठा है, दूसरा पर्सन खामोश है और पहला पर्सन जो है उसको सारी स्टोरी नरेट किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं बैठी हूँ यहाँ पे, मेरे सामने मेरा कोई स्टूडेंट बैठा होगा तो मैं यहाँ पे, वो बेचारा बच्चा चुप करके बैठा होगा और मैं यहाँ पे बोली जाऊंगी, बोली जाऊंगी, बोली जाऊंगी। तो ये क्या हो रहा है, ड्रामेटिक मोनोलॉग हो रहा है। अकेला एक पर्सन है, सारी की सारी स्टोरी नरेट कर रहा है अपनी दूसरे पर्सन को, और दूसरा पर्सन जो है वो चुप करके सारी कहानी सुन रहा है। पॉइंट ऑफ व्यू जो है उसका first person point of view है। इसमें टेंस जो है वो प्रेजेंट टेंस यूज किया गया है। समटाइम हम इसके अंदर, हमें इसके अंदर फ्लैशबैक्स भी नजर आते हैं, क्योंकि मोस्टली स्टोरी जो है सारी की सारी फ्लैशबैक की फॉर्म में है। स्टोरी स्टार्ट कैसे होती है कि चंगेज़ है, चंगेज़ की मुलाकात एक स्ट्रेंजर से होती है और वो स्ट्रेंजर और चंगेज़ कैफे में बैठते हैं, चाय पीते हैं और स्ट्रेंजर खामोश बैठा है और सारी की सारी स्टोरी जो है वो चंगेज़ उसको सुना रहा है कि मेरे साथ अमेरिका में ऐसा हुआ, मेरे साथ अमेरिका में ऐसा हुआ, फिर उसके बाद मैंने ऐसा किया। सारी स्टोरी नरेट करेगा, यानी कि जब वो ऐसा हुआ की बात बताता तो, तो क्या जाती स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है। ठीक है, अब मैं बताती हूँ नाइन इलेवन के बारे में, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा और पीछे आते हैं। तो एक और वॉर हुई थी, वो थी रशियन अफगान वॉर। हुआ क्या था, रशिया जो था ना वो सुपर पावर बनने जा रहा। Same is the case with the America. America भी सुपर पावर बनने जा रहा था, लेकिन रशिया के पास पावर बहुत ज्यादा थी। ठीक है, अब क्या हुआ कि तालिबान थे अफगान के अंदर, अमेरिका ने उनको कहा कि रशिया जो है वो आपके बिलीफ्स के एंटी बात करता है और रशिया जो है वो आपके भी एंटी बात करता है, इसीलिए अफगानिस्तान जो था वो रशिया के खिलाफ हो गया। एक तो ये कॉज थी ना, इसके अलावा बहुत ज़्यादा कॉज थी। एक कॉज क्या थी कि रशिया की जो आर्मी थी, उन आर्मी ने आके अफगानिस्तान में अपना प्रैक्टिस वगैरह करना शुरू कर दी थी, लोगों को ह्यूमिलेट करना शुरू कर दिया था। और भी बहुत सी कॉजेज थी। इन शॉर्ट आप ये याद रख लें कि रशिया और अफगानिस्तान में काफ़ी क्लैश चल रहे थे और अफगानिस्तान के साथ एक लिंक्ड कंट्री थी पाकिस्तान, दूसरी थी सऊदी अरेबिया। अफगानिस्तान एक मुस्लिम कंट्री, पाकिस्तान एक मुस्लिम कंट्री और सऊदी अरेबिया एक मुस्लिम कंट्री। ठीक है, और एक और कंट्री थी वो थी अमेरिका। अब अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने अफगानिस्तान को रशिया से जंग लड़ने के लिए असला प्रोवाइड किया।
वेपन प्रोवाइड किए, ऑर्नामेंट प्रोवाइड किए। अब क्वेश्चन ये कि अमेरिका ने मुस्लिम कंट्री को क्यों सपोर्ट किया कि वो रशिया को डिस्ट्रॉय कर दे? इसका आंसर ये है क्योंकि दो कंट्रीज़ का कंपटीशन चल रहा था, एक था रशिया, एक था अमेरिका। किस बेस पे? सुपर पावर की बेस पे, ठीक है? और रशिया फाइनेंशियली इतनी स्ट्रॉन्ग कंट्री थी कि ये सुपर पावर बनने जा रही थी। तो अमेरिका ने अपना फ़ायदा देखते हुए अफ़गानिस्तान को वेपन्स प्रोवाइड किए ताकि वो फाइट करे रशिया से। इससे क्या होगा, रशिया की जो इकोनॉमी थी वो डिस्टर्ब हो जाएगी, फाइनेंशियली तौर पे वो डिस्टर्ब हो जाएगा। ठीक, इतना क्लियर हुआ आपको? तो इसीलिए अमेरिका ने सपोर्ट किया अफ़गानिस्तान को। दूसरी जो कंट्री सपोर्ट करी थी वो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया थी। और इसमें क्या हुआ, इसमें एट द एंड रशिया को डिफीट हो गया था। ठीक है, अब जब रशिया को डिफीट हुआ तो ज़ाहिर सी बात है वो सुपर पावर नहीं बन सकता था, तो उस टाइम पे फिर अमेरिका सुपर पावर बन गया। तो ये सारी गेम थी अमेरिका को अफ़गानिस्तान को सपोर्ट करने के पीछे। और ये जो सारी वॉर चल रही थी, इस वॉर का नाम था गोरिल्ला वॉर, जो कि 1979 में स्टार्ट हुई थी और 1989 में एंड हुई थी। ठीक है, अब इन सब के बाद क्या हुआ, इन सब के बाद जो अमेरिका था वो सुपर पावर बन गया। जब अमेरिका सुपर पावर बन गया तो फिर एक अमेरिकन ड्रीम राइज हुआ। अमेरिकन ड्रीम क्या था कि अमेरिका जो है वो हर पर्सन के लिए है, हर कंट्री के बंदे के लिए है। आप वहाँ पे आएँ, वहाँ पे काम करें, वहाँ से अर्न करें, आपका एक सक्सेसफुल वे में हर गोल अचीव हो जाएगा। और यही अमेरिकन ड्रीम लेकर चंगेज़ अमेरिका में गया था, जो कि हम इस नोवेल के अंदर देखेंगे फेलियर ऑफ अमेरिकन ड्रीम, किस तरह से जो अमेरिकन ड्रीम था वो फेल हो चुका था। कि एक्चुअली में क्या था, वो कहते थे America is for all, but in reality क्या था, अमेरिका इज फॉर अमेरिका। फिर इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद एक दिन 9/11 का अटैक हो गया। ये अटैक किस दिन हुआ, 11 सितंबर 2001 का टाइम पीरियड था। अब इस 9/11 के अटैक में क्या हुआ था, इसके बारे में डिफरेंट मिथ्स है, डिफरेंट व्यूज़ भी हैं, मैं उन व्यूज़ को भी आपके साथ डिस्कस करूँगी। अच्छा, ऐसा हुआ था कि अमेरिका की ना वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था, डब्ल्यू टी सी कहते हैं उसको, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। इसी के पास ट्विन टावर्स और इसी के पास पेंटागन बिल्डिंग। 7 ए एम 11 सितंबर को 4 प्लेन्स थे, उन्होंने अटैक किया था ट्विन टावर्स के ऊपर। फिर कुछ देर बाद अटैक हुआ पेंटागन बिल्डिंग के ऊपर। और ये ट्विन टावर्स और पेंटागन बिल्डिंग ये कहाँ पे है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर। इससे क्या हुआ, इससे जो न्यूयॉर्क के अंदर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था वो डिस्ट्रॉय हो गया। ठीक है।
और इस इंसिडेंट के अंदर 2996 जो लोग थे वो मारे गए थे। इसके बाद हर जगह chaos, destruction, decay, violence, alienation, identity crisis, prejudice, discrimination, racism, Islamophobia, xenophobia, ये सब कुछ फैलना शुरू हो गया। और फिर ब्लेम किस पे किया गया? ब्लेम किया गया उसामा बिन लादेन के ऊपर, जो कि मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव फिगर था, अलकायदा का मेंबर था। कहा गया कि ये जो अटैक करवाने वाला है ये उसामा बिन लादेन है। क्यों कहा गया, पीछे हिस्ट्री क्या थी, थोड़ी सी मैं बताती हूँ आपको कि जो डिफरेंट व्यूज़ आते हैं सामने हमारे, वो ये कि इस्लाम जो था ना वो बहुत ज़्यादा फैलने लग पड़ा था। लोग बहुत जल्दी जल्दी इस्लाम कबूल कर रहे थे, काफ़ी ज़्यादा मुसलमान हो रहे थे। तो उस टाइम पे एक परसेप्शन ये है कि ये प्लान किया गया कि हम ऐसा ऐसा अटैक करते हैं और ब्लेम मुस्लिम्स पे करते ताकि जो है ना उससे इस्लामोफोबिया फैले, नंबर वन। नंबर टू कि उन्होंने ऑलरेडी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को तोड़ के उसकी बिल्डिंग बनानी ही थी, ठीक है। तो कहा गया कि ये भी अटैक प्री प्लान था, खुद से अटैक करवाया गया और करवा के मुस्लिम्स पे ब्लेम करवा दिया गया। नंबर थ्री, बताया जाता है कि उस डे, जिस डे पे 9/11 का अटैक हुआ था, सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम्स और क्रिश्चियन ऑन ड्यूटी थे, बाकी सबको छुट्टी थी। ठीक हो गया। तो ये क्या हुआ, अगेन चीज इंडिकेट करती है कि प्री प्लान अटैक था। बाकी ये डिफरेंट सर्वेस के थ्रू डिफरेंट ओपिनियंस थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं, क्योंकि मोस्टली मोस्टली डॉक्यूमेंट्री के अंदर मैंने देखा कि अमेरिकन खुद भी कहते हैं 9/11 इज फेक। और 2001 से पहले मुस्लिम जो थे वो बड़े पीसफुल कंसीडर किए जाते थे, और after the attack of 9/11 Muslims के साथ टेररिस्ट का लेबल लगा दिया गया। To prove that Muslims are terrorist, ये अटैक उनके साथ एसोसिएट कर दिया गया। और एक और चीज़, जिस टाइम पे ये अटैक हुआ था उस टाइम पे इलेक्शंस भी करीब थे, तो माइट बी चांसेस हैं कि ये एक पॉलिटिकल रीजन की बेस पे अटैक किया गया ताकि इलेक्शंस जो है उनको लिया जाए, क्योंकि उस टाइम पे फिर एक स्लोगन बन गया था कि हम अपना बदला लेंगे, जिन्होंने अटैक किया हम उनको छोड़ेंगे नहीं। एनी हाउ, फिर 9/11 के अटैक के बाद इस्लामोफोबिया बहुत ज़्यादा फैला। जिसकी दाढ़ी होती थी उसको टेररिस्ट कंसीडर किया जाता, कंसीडर कर दिया जाता था, जिसके जो शलवार थी मर्दों में से टखनों से ऊंची होती थी वो भी टेररिस्ट क्लेम किया जाता था। मुसलमानों को सेपरेटली एरोप्लेन पे जब आप एयरपोर्ट पे जाते थे, आपने ट्रैवलिंग करनी होती थी, मुसलमानों की एक सेपरेट सीट बना दी गई, सेपरेट जगह बना दी गई, और मुसलमानों के ऊपर ये जो मुस्लिम्स थे उनके ऊपर ज़्यादा चेक एंड बैलेंस रखा गया।
इवन कि हम नोवेल के अंदर देखेंगे चंगेज़ को किस तरह से ह्यूमिलेट किया गया एयरपोर्ट के ऊपर। तो 9/11 का अटैक क्या था, क्लियर हो चुका आपको। अब बात करते हैं इसके बाद क्या हुआ, जो हमने अगेन नोवेल के अंदर देखना, वॉर ऑन टेरर स्टार्ट हो गई। अब हुआ क्या था, जिस टाइम पे 9/11 का अटैक हुआ था उस टाइम पे पाकिस्तान के अंदर परवेज मुशर्रफ साहब थे, जिनको ट्रेटर और गद्दार भी कहा जाता है। एनी हाउ, मुशर्रफ था पाकिस्तान के अंदर और उस टाइम पे अमेरिका ने कहा कि जो उसामा बिन लादेन है ना, वो अटैक करके अफगानिस्तान भाग गया, हमने उसको ढूंढना है। तो हम लोग को ना मुशर्रफ को कहा कि तुम रास्ता दो पाकिस्तान से अफगानिस्तान जाने का, ताकि हम वहाँ पर अटैक करके वहाँ से उसामा बिन लादेन को ढूंढ सके। अब मुशर्रफ ने गद्दारी की पाकिस्तान के साथ भी, गद्दारी की इसने अफगानिस्तान के साथ भी, और इसने जो अमेरिकन्स थे उनको रास्ता दे दिया। और फिर अमेरिकन्स पाकिस्तान के रास्ते से होते हुए अफगानिस्तान गए और वहाँ पे इन्होंने अटैक किया। हर जगह ब्लड शेड हुआ, हर जगह वॉर हुई, हर जगह आग लग गई। फिर उसके बाद ये वहाँ से लीबिया गए, ईरान गए, इराक गए, और ये सिर्फ गए नहीं, जाकर वहाँ पे अटैक करते गए। इससे क्या हुआ, इतने ज़्यादा मुस्लिम्स जो थे वो शहीद हुए। इससे पहले कहाँ शहीद हुए थे? 9/11 के अटैक के अंदर, ठीक है, डब्ल्यूटीसी में, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में सबसे ज़्यादा मुस्लिम शहीद हुए। फिर उसके बाद कहाँ शहीद हुए? अफगानिस्तान में। उसके बाद ईरान, इराक, इराक, लीबिया, ठीक है, different other Muslim countries, Syria, इन सब में अटैक हुआ मुस्लिम्स के ऊपर। तो अगर यहाँ पे मुस्लिम को टेररिस्ट कहा गया तो ज़्यादा लाइफ जो थी किसकी गई? मुस्लिम्स की। और ये सब कुछ करने के बाद एट द एंड उन्होंने क्या कहा? Sorry it was a mistake, कि ये गलती थी। गलती क्या थी कि उसामा बिन लादेन यहाँ पे है। अब हुआ क्या था यहाँ पे, एक तीर से दो शिकार। कैसे? कि नंबर वन, सबसे पहले हमने देखा था जब गुरीला वॉर चल रही थी अफगानिस्तान और रशिया के दरमियान में, तो अमेरिका ने वहाँ पे रशिया को गिराया अफगानिस्तान को सपोर्ट करके। और अफगानिस्तान को क्यों सपोर्ट किया? क्योंकि इसका प्लान यही था कि बाद में ये अफगानिस्तान को हराकर पाकिस्तान को भी ऑक्यूपाई कर लेगा। बट एनी हाउ, जब इन्होंने अफगानिस्तान पे अटैक किया, वॉर ऑन टेरर शुरू हुई, उस वॉर ऑन टेरर से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था मुसलमानों की लाइफ्स को। तो ये सारा पर्पस था वॉर ऑन टेरर का। आई होप कि आपको इस स्टोरी का जो बैकग्राउंड है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, जो कॉन्टेक्स्ट है, वो क्लियर हो चुका होगा। इसी कॉन्टेक्स्ट को लेकर mohsin hamid चल रहे हैं और mohsin hamid यही दिखाना चाहेगा कि 9/11 का अटैक जो है वो उस पर मुस्लिम्स के साथ क्या ट्रीटमेंट किया गया, उसके बाद मुस्लिम्स को किस तरह से शहीद किया गया, उसके बाद किस तरह से उनको ह्यूमिलेट किया गया, और क्या मुस्लिम जो है वो फंडामेंटलिस्ट है, क्या मुस्लिम रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट है? नहीं, वो तो डिसइल्यूजन्ड है, डिसअपॉइंटेड है और उनको ह्यूमिलेट किया गया। ये सब कुछ इस नॉवल के थ्रू राइटर जो हमें कन्वे करेगा।
और बताया गया कि कंडीशन क्या थी आफ्टर 9/11, जो मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया, दोबारा बता देती हूँ। Chaos, destruction, decay, violence, alienation, identity crisis, prejudice, discrimination, racism, Islamophobia, xenophobia. Specifically इसके अंदर हम लोग को दो प्लेस दो प्लेसेस देखने को नजर आएंगी, एक होगी यूएस और दूसरी है पाकिस्तान। और टाइम पीरियड हम लोग को लेट नाइनटीन्स और अर्ली ट्वेंटीज का नजर आएगा। तो अब करते हैं जी हम अपना नॉवल स्टार्ट। जब नॉवल की ओपनिंग हो रही है, सब कुछ इवेंट्स के बाद हुई है। ओपनिंग पे मैं कोटेशन रीड करूंगी, टेक्स्ट रीड करूंगी। कहता है, excuse me sir, but may I be of assistance? Ah, I see I have alarmed you. Do not be frightened by my beard. I am a lover of America. I noticed that you were looking for something more than looking. In fact, you seem to be on a mission. And since I am both a native of this city and a speaker of your language, I thought I might offer you my services. अब हम ओपनिंग देख रहे हैं, ओपनिंग में ही ड्रामेटिक मोनोलॉग है कि दूसरा बंदा नहीं बोल रहा, पहला बंदा ही बोल रहा है, यानी कि वन स्पीकर है। और वो स्पीकर क्या कहता है उसको कि सर मैं क्या आपकी मदद कर सकता हूँ? फिर कहता है I see I have alarmed you. यहाँ पे अलार्म्ड का वर्ड यूज किया गया। अलार्म्ड क्या होता है? अलार्म बेसिकली एक नेगेटिव वर्ड है, ठीक है, नेगेटिव वर्ड है, यानी कि वो इंटरप्रिटेशन देता है कि आपने किसी को डरा दिया है। It means कि इसने स्ट्रेंजर जो बंदा था जिससे बात कर रहा है उसको डरा दिया है। किसने? चंगेज ने। जी बिल्कुल, ये जो डायलॉग्स हैं ये कन्वर्सेशन स्टार्ट करने वाला चंगेज ही है। जब उसने कहा ना कि do not be frightened by my beard, कि मेरी बियर्ड से मत डरे, तो it means क्या है, वही 9/11 का इम्पैक्ट, के 9/11 के इम्पैक्ट के बाद जो भी बियर्ड वाले थे उनको टेररिस्ट कंसीडर किया जाने लग पड़ा था। तो कहता है मेरी बियर्ड से मत डरे, मैं जो अमेरिका को पसंद करता हूँ, मैं अमेरिका का लवर हूँ, मैं आपकी जुबान भी जानता हूँ, बेसिकली तो मैं इस सिटी का रहने वाला हूँ, यानी कि लाहौर का रहने वाला, लेकिन मैं आपकी टंग भी जानता हूँ। थोड़ी सी टेक्स्ट मैं और पढ़ देती हूँ। कहता है how did I know you were American? No, not by the colour of your skin. We have a range of complexions in this country, and yours occurs often among the people of our northwest frontiers. Nor was it your dress that gave you away. A European tourist could easily have purchased in Des Moines your suit with its single vent and your button-down shirt. True, your hair, short cropped, and your expansive chest, the chest, I would say, of a man who bench presses regularly and maxes out well above 225, are typical of a certain type of American. But then again, sportsmen and soldiers of all nationalities tend to look alike. Instead, it was your bearing that allowed me to identify you. And I do not mean that as an insult.
For I see your face has hardened but merely as an observant observation. कहता है मैंने तुम्हारे जो फेस की हार्डनेस थी ना उससे अंदाज़ा लगाया कि तुम अमेरिकन हो, क्योंकि जो अगर मैं कहूँ कि तुम तुम्हारी लुक ऐसी है, ऐसी लुक तो पाकिस्तान में भी है, तुम्हारे कपड़े ऐसे ऐसे कपड़े तो यहाँ पे भी मिल जाते हैं। तो बेसिकली इस पैराग्राफ के अंदर चंगेज़ का करेक्टर रिवील हो रहा है कि उसका करेक्टर क्या है, उसकी शार्प ऑब्जर्वेशन दिखाई गई है। नंबर वन, एक मुस्लिम है। नंबर टू, इसकी शार्प ऑब्जर्वेशन है। नंबर थ्री, इसका एनकाउंटर हुआ है कहाँ पे? लाहौर की अनारकली, ओल्ड अनारकली जगह है वहां पे, किसके साथ? स्ट्रेंजर के साथ। फिर चंगेज़ जो है स्ट्रेंजर को अपने साथ लेके जाता है, दोनों चाय शाय पीने बैठते हैं। जब बैठते हैं तो उस टाइम चंगेज़ कहता है स्ट्रेंजर से, you prefer that seat with your back so close to the wall, कि तुम जो हो मुझे पता है उस सीट को प्रेफर देते हो कि जिस सीट पे तुम्हारी बैक जो है वो वॉल के साथ हो। It means क्या है कि चंगेज़ अवेयर है अमेरिकन के नेचर से, और ये बात क्या इंडिकेट कर रही है कि अगर आपके पीछे दीवार नहीं होती, आप बैठते हो, आपके पीछे कोई दीवार नहीं होती, पीछे से कोई भी आके आपके ऊपर अटैक कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप बैठे हो और आपके पीछे दीवार है, वॉल है, तो it means क्या है कि कोई आपको पीछे से आके अटैक नहीं कर सकता। तो it means American जो है वो हमेशा अपनी सिक्योरिटी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। फिर बात करना शुरू करता है चंगेज़, कहता है उसको I spend four and a half years in your country, कि मैंने चार या उससे ज़्यादा साल आपकी कंट्री में गुजारे हैं। वेयर, कहाँ? I work in New York, मैंने न्यूयॉर्क में काम किया है। And before that attended college in New Jersey. Yes you are right, it was Princeton, quite a guess I must say. अब यहाँ पे चंगेज़ उसको अपने बारे में सारा कुछ बताना शुरू हुआ है, यानी कि स्टोरी अब जाने लगी है फ्लैशबैक में। वो बता रहा है उसको कि मैंने तुम्हारी कंट्री में चार साढ़े चार साल गुजारे हैं, मैंने न्यूयॉर्क में काम किया है, न्यूयॉर्क में रहा था मैं, और मैंने प्रिंसटन से पढ़ा हूँ। प्रिंसटन जो है ये वहाँ की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी थी, और ये इसका अमेरिकन ड्रीम भी था चंगेज़ का। कहता है this is a dream come true, ये एक ड्रीम था जो कि सच्चा हो गया। फिर कहता है Princeton inspired in me the feeling that my life was a film in which I was the star and everything was possible. I have access to this beautiful campus. I thought to professors who are titans in their field and fellow students who are philosopher kings in the making. ये लाइन इसके अमेरिकन ड्रीम को इंडिकेट कर रही थी। फिर इसके बाद इसकी कन्वर्सेशन से पता लगता है हम लोगों को ये मिडिल क्लास पर्सन था जो कि पाकिस्तान से बिलोंग करता था और अमेरिका में जो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए गया हुआ था।
बहुत इंटेलेक्चुअल था, बहुत बोल्ड था और इसने अपने किसी भी सब्जेक्ट के अंदर बी नहीं लिया। ए के साथ हर सब्जेक्ट्स को इसने अच्छे वे में पास किया। फिर इसको बताया था कि मैं पाकिस्तान के अंदर बहुत अच्छा टॉपर रहा हूँ, मैंने बड़े अच्छे मार्क्स गेन किए हैं पाकिस्तान के अंदर, एक अच्छी पोजीशन पे रहा हूँ मैं, मैं तो एक सॉकर प्लेयर भी था। फिर वो कहता है students like me were given visas and scholarships, complete financial aid, mind you, and invited into the ranks of the meritocracy. अब यहाँ पे ये चीज़ इंडिकेट की गई है, कहता है मुझ जैसे स्टूडेंट्स जो हैं, जो टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं, जो इंटेलेक्चुअल स्टूडेंट्स हैं, जितने भी फॉरेन कंट्री होती है वो उनको वीज़ा स्कॉलरशिप देकर वहाँ पे बुला लेते हैं। यहाँ पे क्या बताया गया, यहाँ पे बताया गया कि किस तरह से पाकिस्तानीज को फॉरेन कंट्री में बुलाकर उनको एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है। किस तरह से एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है, क्योंकि जिन्होंने, जो यहाँ के टॉपर्स थे उन्होंने पाकिस्तान के लिए बेस्ट करना था, इवन के उनको बाहर के मुल्क बुलाया गया और वो अपने माइंड को उनकी सोसाइटी के लिए, अ, अ, वो कर रहे हैं, स्पेंड कर रहे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं, जिसको राइटर कहता है नेक्स्ट लाइंस में, in return we were expected to contribute our talents to your society, the society we were joining. तो इट मीन्स यहाँ पे बताया गया कि किस तरह से पाकिस्तानीज को आउटसाइड कंट्री के अंदर यानी कि दूसरी कंट्री के अंदर बुलाया जाता है। सिर्फ पाकिस्तानी का मामला नहीं है, हर कंट्री के लोग जो हैं वो यूरोप में जाते हैं, अमेरिका में जाते हैं, एक अमेरिकन ड्रीम को फॉलो करते हुए। फिर एट द एंड बताया जाएगा किस तरह से उनको एक्सप्लॉइट किया जाता है। फिर कहता है कि मैं वो बंदा हूँ जिसने प्रिंसटन से पढ़ने के बाद अंडरवुड सैमसन एंड कंपनी के अंदर जॉब की। वो तो इतनी ज़बरदस्त कंपनी थी जो कि अपने फ्रेश ग्रेजुएट कैंडिडेट्स को एटी थाउजेंड डॉलर सैलरी पे करते थे। कहता 2001 की बात है, हंड्रेड्स के करीब लोगों ने प्रिंसटन से ना इधर अंडरवुड सैमसन में अपनी रेज्यूमे वगैरह भिजवाई, सीवी भिजवाई, और उनमें से एट सिलेक्टेड थे जॉब के लिए नहीं लेकिन इंटरव्यू के लिए, और उनमें से एक नाम मेरा था and one of them was me. अब ये एक स्ट्रेंजर से इतने रिलैक्स होकर अपनी सारी की सारी जो बातें हैं वो शेयर कर रहा है। इट मीन्स कि स्टोरी जो है बेसिकली किस फॉर्म में लिखी गई है, ये 9/11 के अटैक के बाद लिखी गई हुई है, ठीक है। स्टोरी यानी कि जो बताई जा रही है, 9/11 का अटैक हो चुका, ये वापस पाकिस्तान आ गया, उसके बाद सारी स्टोरी बता रहा है कि ऐसा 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 हुआ था। फिर भी ये ट्रस्ट कर रहा है एक अमेरिकन के ऊपर, एक स्ट्रेंजर के ऊपर, उसको सारी स्टोरी सुना रहा है। अच्छा, इसके बाद क्या होता है, जब भी अपनी स्टोरी नरेट कर रहा होता है, स्टोरी में एक शिफ्ट आता है, उस शिफ्ट क्या होता है, वापस प्रेजेंट टाइम में आ जाते हैं। ये प्रेजेंट टाइम में आके बात करता है कश्मीरी टी की, जलेबीज की, और उसके बाद ये बोलता है if only you understood Urdu, ये लाइंस बोलता है। इट मीन्स यहाँ पे क्या किया गया, यहाँ पे लैंग्वेज के अंदर अप्रोप्रिएशन की गई। अप्रोप्रिएशन क्या होता है कि जो इंग्लिश लैंग्वेज के रूल्स एंड रेगुलेशंस थे उनको तोड़ मरोड़ दिया, तोड़ मरोड़ देकर उसके अंदर अपने लैंग्वेज के वर्ड्स भी डाल दिए गए।
फिर प्रेजेंट से दोबारा ये फ्लैशबैक में जा रहा है, कहता है वेयर वर वी, कहता है आह यस अंडरवुड सैमसन, और बताता है कि मुझे इंटरव्यू के लिए बुलाया गया वहाँ पे। और यहाँ जाके इसका डायलॉग के अंदर नेम रिवील होता है फर्स्ट टाइम। तो कहता है जब मुझे इंटरव्यूअर था उसने कहा, जो आर्मी ऑफिसर था उसने कहा Changez, he said and I nodded for that is indeed my name, come on in and take a seat. वो कहता है चंगेज तुम चंगेज हो? तो कहता है हाँ, मैंने सर में हाँ में सर हिलाया क्योंकि मेरा ही नाम था। उसने कहा आ जाओ अंदर और आके बैठ जाओ। जिस बंदे ने मुझे बुलाया वो आर्मी ऑफिसर तो नहीं था, लेकिन look of a seasoned army, army officer. अच्छा, अब उसका नाम क्या था? His name was Jim. He told me and I had precisely 50 minutes to convince him to offer me a job. Sell yourself, he said, what makes you special? कहता जिम था, उसने मुझे कहा कि मेरे पास 50 मिनट है, मैंने उसको कन्विंस करना है कि मुझे जॉब दे दी जाए। उसने कहा अपने आप को बेच दो। फिर उसके बाद कहा कि क्या चीज़ है जो तुम्हें स्पेशल बनाती है। फिर ये अपने पॉइंट्स दे देकर उसको अपना पूरा इंटरव्यू, इंटरव्यू देता है, ये बताता है अपने एजुकेशन करियर के बारे में बताता है। फिर उससे पूछता है कि तुम कहाँ से बिलोंग करते हो? बताता है मैं लाहौर से बिलोंग करता हूँ, जो कि पंजाब के अंदर है, पाकिस्तान के अंदर है। फिर इसके बाद वो पूछता है and are you on financial aid, क्या तुम फाइनेंशियल एड के ऊपर यहाँ पे आए हो? कहता है पहले मैं इस सवाल से बड़ा हेजिटेट हुआ, लेकिन बाद में मैंने कहा हाँ यस। तो बेसिकली ये अपना जो फाइनेंशियल एड वाली बात थी उसको एक्सपोज नहीं करना चाह रहा था, लेकिन इसको ये बताते हुए, अ, लाइक बुरा भी फील हो रहा था चंगेज़ को, क्योंकि ये चीज़ इसकी फाइनेंशियल जो स्टेटस था उसको रिप्रेजेंट कर रही थी। और यहाँ इनकी कन्वर्सेशन से हम लोग मार्क्सिज्म का थीम भी अप्लाई कर सकते हैं इसके ऊपर, जहाँ पर रिच एंड पुअर की बात की जाए, क्योंकि जो जॉब देने वाला वो रिच है, जो जॉब लेने के लिए आया वो फाइनेंशियल, फाइनेंशियल एड पे आया है। और वो बताता है कि पाकिस्तान के अंदर जो वुमेन है, जो मेन है, इतने रिच नहीं है। कहता है but we are not rich, the men and women, yes the women too of my household are working people, professionals. Dot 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 means text continue है। फिर कहते हैं salaries have not risen in the line with inflation, the rupee has declined steadily against the dollar. यहाँ पे फिर फाइनेंशियल स्टेटस इंडिकेट किया गया। फिर कहता है इंटरव्यू प्रॉपर हुआ, उसके बाद फाइनली इसको जॉब मिल जाती है। जिम कहता है you have got an offer, we will give you 1 week to decide. इसके बाद चंगेज़ बताता है कि वो ग्रीस जाता है, यानी कि इसकी जॉब तो अब हो गई अंडरवुड में ना, अब वो वहाँ पे काम कर रहा है, अपना करियर उसने वहाँ पे स्टार्ट कर दिया। उस करियर के स्टार्ट होने के बाद इसको हॉलीडेज होती हैं, उन हॉलीडेज में ये ग्रीस जाता है। जब ये ग्रीस आता है इसकी मुलाकात एरिका से होती है। एरिका जो है इस नॉवल की अनदर प्रोटैगनिस्ट है। नंबर 1 पे चंगेज़ है, चंगेज़ पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा है, एरिका अमेरिका को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। तो कहता है इसकी मुलाकात एरिका से होती है, बहुत ही खूबसूरत लड़की है जो कि वो भी प्रिंसटन से पढ़ी होती है, और ये एरिका को पसंद करने लग पड़ता है। फिर इसके बाद जब वापस न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क आता है ना, तो ये सैमसन के लिए, अंडरवुड सैमसन के लिए काम करना शुरू कर देता है और अपना ज़्यादातर टाइम जो है ना एरिका के साथ स्पेंड करता है। फिर चंगेज़ बताता है एरिका के अबाउट कि एरिका जो है वो एक खूबसूरत लड़की थी, वो एक क्रिस नाम का लड़का था, C H R I S, उससे प्यार करती थी, उसकी डेथ हो गई थी। उसकी डेथ के बाद इसको बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ था, इसको भूल नहीं पाती थी, इसको आज, और इसको जो है तन्हा रहना यानी कि अकेला रहना पसंद नहीं था, इसको फैमिली बॉन्डिंग पसंद थी। और ये चंगेज़ को क्रिस की तरह ही कंसीडर कर रही थी, उसके साथ टाइम स्पेंड कर रही थी और चंगेज़ के अंदर क्रिस को ढूंढ रही थी। इसके अलावा एरिका मैग्नेटिज्म क्वालिटी रखती थी कि वो हर एक को अपनी तरफ अट्रैक्ट करवा लेती थी। इसके बाद बताता कि एरिका जो है वो नॉवलिस्ट बनना चाहती थी। कहते हैं जब हम ग्रीस में थे तो हम बड़े अच्छे दोस्त बन चुके थे, लेकिन जब हम न्यूयॉर्क में थे तो उसने मुझे अपना नंबर दिया था, तब हमारी बातचीत ज़्यादा शुरू हुई थी। फिर दोबारा ये प्रेजेंट टाइम में आता है, स्ट्रेंजर से बात करते हुए कहता है I was in four and a half years never an American, I was immediately a New Yorker. What, my voice is rising, you are right, I tend to become sentimental when I think of that city. तो ये जो स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट इसकी आइडेंटिटी क्राइसिस को इंडिकेट कर रही है कि नेवर अमेरिकन, आ न्यू यॉर्कर और है कहाँ पे, पाकिस्तान में। तो ये चीज़ जो है ना, इसको कहते हैं हम लोग आइडेंटिटी क्राइसिस, जब आपको आइडेंटिटी की फिक्सिटी ना हो। तो इसको डायस्पोरिक सिचुएशन भी कहते हैं, जब आप एक जगह से दूसरी जगह गए तो सेटल तो हो गए हो, लेकिन स्टिल आप अपने जो प्रीवियस जगह थी उसको मिस कर रहे हो। अभी क्या है ये, अभी ये पाकिस्तान में है ना, तो ये कहता है यहाँ पे I tend to become sentimental when I think of that city. It still occupies a place of great fondness in my heart, which is quite something, I must say, given the circumstances under which, after only eight months of residence, I would later depart. तो इट मीन्स क्या है, यहाँ पे वो स्टिल अपनी अफेक्शन और रिमेम्बरेंस शो कर रहा है टुवर्ड्स न्यूयॉर्क। फिर ये बात करते हुए स्ट्रेंजर को बताता है कि अंडरवुड सेप्सन में मेरी लाइफ कैसी थी। कहता है एक दफ़ा एक कॉन्फ्रेंस हुई, वहाँ पे वाइस प्रेसिडेंट थे, शर्मन नेम था उनका। उन्होंने कहा we are a meritocracy, he said, we believe in the being the best, you were the best candidates at the best schools in the country, that's what got you here, but meritocracy does not stop with recruiting, we will rank you every six month. तो यहाँ पे हमारे पास थीम ऑफ मेरिटोक्रेसी भी आता है, जो जितनी बेस्ट परफॉर्मेंस देगा उसकी उतनी ही परफॉर्मेंस की बेस पे प्रमोशन होगी, उसको उतना बोनस दिया जाएगा, और ये रैंकिंग कब होनी है, एवरी सिक्स मंथ होनी है। फिर ये बताता है उसको कि ना मेरी मुलाकात हुई एरिका से, एरिका ने ना मुझे अपनी फैमिली में इनवाइट किया, अपने घर में इनवाइट किया। मैं कुर्ता पहन के गया था। कुर्ता जो है यहाँ पे किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, कल्चर को, एथनिसिटी को, culture of Pakistan, culture of Punjab को। कहता है मैं कुर्ता कुर्ता पहन के गया था वहां पे। कहती है wow, she said reaching out to graze the embroidery on my kurta with the tip of her finger, you look great. फिर वो चंगेज़ को ना अपनी फैमिली से भी मिलवाते हैं, उसको अपने नोवेला दिखाती है जिसने पीस ऑफ वर्क लिखा होता है, क्रिएटिव राइटिंग उसकी होती है। अब जब फैमिली से मिलवाती है ना तो उसका फादर उसको कहता है कि तुम शराब पियोगे?
फिर कहता है कि एरिका की मदर ने मेरी साइड लेते हुए कहा था कि ये तो सिर्फ 22 इयर्स का है। फिर बात बढ़ती गई, जिसमें अल्कोहल के अबाउट बात की गई, मैरिजुआना के अबाउट बात की गई और ड्रिंकिंग के अबाउट बात की गई। फिर जब इकोनॉमी पे बात आई ना, तो इकोनॉमी पे बात लेने के बाद उसका फादर कहता है you guys have got some serious problems with fundamentalism, बुनियाद परस्ती, कि फंडामेंटलिज्म को फॉलो करते हुए वहाँ पे जितने भी रिच हैं वो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं पुअर को, करप्शन हो रही है, डिक्टेटरशिप हो रही है, the rich living like princes while everyone else suffers. So let people do not get me wrong, I like Pakistanis, but the elite has raped the place well and good, right? And fundamentalism, you guys have got some serious fundamental, sorry, serious problems with fundamentalism. यहाँ पे बात क्या की गई, पहले उसने बात की थी इकोनॉमी की कि तुम लोगों के वहाँ पे ऐसा सिस्टम चल रहा है इकोनॉमी का। फिर वो बात कर रहा है फीचर कौन सा, फंडामेंटलिज्म का। कहता है कि पाकिस्तानी जो होते हैं ना, एक तो वो वहाँ पे अब जो अमीर होते हैं वो गरीब को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, और दूसरा पॉइंट क्या है कि वहाँ पे सारे के सारे जो लोग हैं ना वो बुनियाद परस्त हैं, फंडामेंटलिस्ट है। फिर चंगेज कहता है yes there are challenges sir, but my family is there and I can assure you it is not as bad as that. इसके बाद एरिका और चंगेज आपस में बातें करना शुरू कर देते हैं। एरिका कहती है I hope you are not still upset about what my dad said. Changez कहता है upset? I responded of course not, not in the least. फिर इसके बाद बताया उसने कि एरिका और वो सेपरेट थे, डिफरेंट कंट्री के अंदर थे, दोनों की आपस में बातें ईमेल के थ्रू होती थी। तो चंगेज जो था वो उसको बड़े बड़े ईमेल लिखा करता था कि मैं ऐसा कर रहा हूँ, मैं वैसा कर रहा हूँ, ये हो गया था, वो हो गया था, सारी रूटीन बताया करता था। और एरिका जो थी उसको शॉर्ट शॉर्ट रिप्लाई किया करती थी। कहता है कि फिर ऐसा हुआ कि मैं मनीला में था, मनीला की स्पेलिंग लिखी थी मैं M A N I L A, ठीक है। कहता है मैं मनीला में था तो उस टाइम पे क्या हुआ, कहता है इलेवन सितंबर का टाइम था, इलेवन सितंबर 2001 का टाइम था। अचानक ही ना ट्विन टावर्स के ऊपर अटैक हो गया, ठीक है। तो न्यूयॉर्क की जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर थी वो तबाह हो गई। कहता है at that time I smiled, मैं मुस्कुराया। कहता है and I smiled, yes despicable as it may sound, my initial reaction was to be remarkably pleased. और ये स्माइल इसीलिए नहीं थी कि ये रिलक्टेंट Fundamentalist था या फिर Fundamentalist था, क्योंकि ये पॉइंट भी एक प्रूव करता है कि हाँ अगर ये स्माइल की है तो it means ये बहुत खुश हुआ है। एक्चुअली मैं खुश किस चीज़ पे हुआ था कि फाइनली अमेरिका जो है उसको अपनी जो रियलिटी है उसको वो रियलाइज करना पड़ी कि अमेरिका के साथ वही हुआ जिसका वो हकदार था। जिसको चंगेज इस तरह से डिफाइन कर रहा है, my thoughts were not with the victims of the attack. Death on television moves me most when it is fictitious and happens to characters with whom I have built up relationships over multiple episodes. No, I was caught up in the symbolism of it all. The fact that someone had so visibly brought America to her knees. कहता है ये नहीं था कि मैं अटैकर के लिए खुश हो रहा हूँ, वजह तो ये थी कि, कि किसी ने अमेरिका को उसकी रियलिटी दिखा दी।
एनी how फिर उसके बाद कहता मैं वापस जा रहा था पाकिस्तान, जब मैं पाकिस्तान जा रहा था, जब मैं एयरपोर्ट पे पहुंचा तो एयरपोर्ट पे मुझे क्या किया गया, मुझे आर्म्ड गार्ड्स आए थे, वो मुझे सेपरेट ले गए उन सबसे जो मेरे साथ टीम मेंबर्स थे, सेपरेट ले जाकर मुझे एक रूम में ले गए और रूम में जाकर उन्होंने मुझे ह्यूमिलेट किया। कहता at the airport I was escorted by armed guards into a room where I was made to strip down my boxer shorts. I had rather embarrassingly chosen to wear a pink pair patterned with teddy bears, but their revelation had no impact on the severe expressions of my inspectors. कहता मुझे सेपरेट ले जाया गया, मुझे ह्यूमिलेट किया गया, क्यों? Because of my South Asian feature, because मैं एक मुस्लिम था इसीलिए। फिर चंगेज़ को रियलाइज होता है कि जो वर्ल्ड है इसके लिए चेंज हो चुका हुआ है। अब वहाँ पे जो हेटर्ड था अमेरिकन्स का टुवर्ड मुस्लिम, जो डिस्क्रिमिनेशन था टुवर्ड मुस्लिम, जो प्रेजुडिस थे वो सब के सब खुल के सामने आ रहे थे और इस्लामोफोबिया हर जगह फैला दिया गया था कि जो भी मुस्लिम है it means वो टेररिस्ट है, ये चीज़ हर जगह फैला दी गई थी। एरिका का जो ट्रीटमेंट था वो भी चंगेज़ से बहुत बदल गया था। एरिका के ऊपर भी नाइन इलेवन का बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुआ था और एरिका भी एक्सप्लॉइट कर रही थी चंगेज़ को, यूज़ कर रही थी in the name of Chris, क्योंकि क्रिस उसका बॉयफ्रेंड था। वो अपने डेड बॉयफ्रेंड की मेमोरीज को और उसके फेस को चंगेज़ के अंदर फाइंड आउट करने की कोशिश कर रही थी और उसे सोलेस लेने की कोशिश कर रही थी। तो चंगेज़ जो था वो totally totally isolated, alienated feel कर रहा था और इस वजह से वो वापस चला गया पाकिस्तान, ताकि पाकिस्तान जाके इसको थोड़ा सा पीस मिल सके, ताकि थोड़ा सा सुलेस मिल सके, अपनी ओल्ड मेमोरीज थोड़ा सा खो सके। फिर चंगेज़ बताता है कि जब मैं पाकिस्तान आया ना, तो पाकिस्तान आने के बाद देखता हूँ कि वॉर ऑन टेरर चल रही है, जिसके ऊपर उन्होंने कहा कि उसामा बिन लादेन ने मर्डर किया था, यानी कि अटैक करवाया था, और वो उसी बेस पे, वॉर ऑन टेरर की बेस पे हर जगह अटैक करते फिर रहे हैं। तो कहता मैं बड़ा परेशान था कि मेरी फैमिली ने क्या बिगाड़ा है, क्योंकि वॉर ऑन टेरर जो है ना, वॉर ऑन टेरर, उससे हर एक बंदा इफेक्ट हो रहा था। कहता मुझे मेरी फैमिली के बहुत टेंशन था। फिर जब मेरा वापस जाने का टाइम आया तो मैंने in the form of reaction beard रख ली, दाढ़ी रख ली। दाढ़ी क्या थी यहाँ पे? आइडेंटिटी उसकी, क्योंकि मुस्लिम की आइडेंटिटी उसकी दाढ़ी होती है, तो उसने बियर्ड अपने फेस पे रख ली in the in the form of reaction. और दाढ़ी रखकर जब दोबारा गया था उधर न्यूयॉर्क में, तो सबका बिहेवियर टुवर्ड हिम बड़ा वियर्ड किस्म का था, अजीब किस्म का था। इसको when right, when right भी एक कोलीग है इसका, जो कि चंगेज़ की तरह एक नॉन वाइट पर्सन है, एक ब्लैक है। वो चंगेज़ को एडवाइस करता है कि तुम ये बियर्ड जो है उसको उतार लो, क्योंकि अगर तुम ये बियर्ड रखोगे लोग तुम्हें बड़ा ना अजीब वे में ट्रीट करेंगे। तो आगे से कहता है नहीं, ये मेरी आइडेंटिटी है, मैं इसको नहीं उतारने वाला। हर हमारे everyone in our country has it, सबके मुंह के ऊपर ये दाढ़ी होती है। तो कहता है ये आइडेंटिटी है हमारी, मैं इसको नहीं उतारूंगा। Anyhow in the form of resistance से अपनी पोस्ट से भी रिजाइन कर देता है और इसको जब ये पोस्ट छोड़कर जा रहा होता है तो सिर्फ और सिर्फ when right person था जो इसके हैंड शेक करता है और कोई भी इससे अपना हाथ नहीं मिलाता। अच्छा, अंडरवुड सेप्सन वापस जाने से पहले ये इसकी मुलाकात होती है जॉन बतिस्ता नाम के एक पर्सन से, जो कि इसके फादर का फ्रेंड है। जॉन बतिस्ता चंगेज़ को रियलाइजेशन देता है, उसको रियलाइज करवाता है, ये उसको एहसास दिलाता है किस तरह से अंडरवुड सैम्पसन ने इसको एक्सप्लॉइट किया, किस तरह से इसको यूज़ किया, किस तरह से उन्होंने न्यू काइंड ऑफ इंपीरियलिज्म का कॉन्सेप्ट दिया कि कैसे उन्होंने लोगों को मेंटली तौर पे कंट्रोल किया और कहा कि अमेरिकन ड्रीम इज एवरीथिंग, जबकि in the name of American dream, in the name of by providing their them job, क्या कर रहे हैं वो, उनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। वो उन्हीं के थ्रू जो इनके लोग हैं, पाकिस्तानी लोग हैं, उनको भी एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। और ये चंगेज़ को एहसास दिलाता है कि तुम अपने मुल्क के लिए कुछ नहीं कर रहे, बल्कि तुम अमेरिका में यानी कि न्यूयॉर्क में जाकर अंडरवुड सैमसन के साथ काम करके एक्चुअली में एक वॉरियर हो, ठीक है, in the battle against the Pakistani interest, जो कि पाकिस्तान के खिलाफ जंग लड़ रहा है। वो जंग कौन सी है? वो कल्चर की है, क्योंकि जो अमेरिकन थे, जो न्यूयॉर्कर थे, वो एक्चुअली में कर रहे थे, इंपीरियलिज्म का कॉन्सेप्ट दे रहे थे। जितने भी पाकिस्तानी लोग थे उनके अंदर new kind of imperialism construct कर रहे थे, ब्रेन वॉशिंग की जा रही थी, कल्चर स्नैच किया जा रहा था। तो ये सारी रियलाइजेशन जॉन बतिस्ता देता है उसको। जब इससे वो बात करके आता है, इसके बाद के इम्पैक्ट के बाद जब ये जाता है वापस, तो ये अंडरवुड सैमसन छोड़ देता है, वापस पाकिस्तान आ जाता है और पाकिस्तान आकर ये एक लेक्चरर बन जाता है और ये अमेरिकन इंटरेस्ट के अगेन लेक्चर देता है। ये कभी भी वॉयलेंस क्रिएट नहीं करता, ठीक है, ना ही लोगों को ये लड़ने के लिए कहता है, मगर ये लोगों को उनकी वर्थ की रियलाइजेशन देता है, बताता है उनको कि तुम एक पाकिस्तानी हो and you have to do work for the Pakistan. तुम्हारी अपनी एबिलिटीज़ है, तुमने अपनी एबिलिटीज़ को यूज़ करते हो अपने मुल्क के लिए काम करना, ना कि अमेरिका के लिए काम करना। American dream is a failure. कहता है कि मैंने अपनी स्टूडेंट्स को इतना ज़्यादा पढ़ाया, सिखाया, उनको मैंने बताया कि उनके वर्थ क्या है, उनकी रियलाइजेशन कहाँ है, क्या, क्या है। और ये स्ट्रेंजर से कहता है, I can assure you that I am a believer in non violence. The spilling of blood is abhorrent to me, save in self defence. And how broadly do I define self-defense? You ask. Not broadly at all. I am no ally of killers. I am simply a university lecturer, nothing more nor less. तो जब ये सारी बातें कर रहा है ना उससे, स्ट्रेंजर से, तो उसको कहता है it seems an obvious thing to say, but you should not imagine that we Pakistanis are all potential terrorists, just as we should not imagine that you Americans are all undercover assassins. कि आपको इमेजिन नहीं करना चाहिए कि सारे के सारे पाकिस्तानी टेररिस्ट हैं, जिस तरह के हम लोगों को भी इमेजिन नहीं करना चाहिए कि सारे के सारे जो अमेरिकन हैं वो मर्डरर हैं, कि एक स्पेसिफिक पर्सन को पॉलिटिकल रीजन की बेस पे मार देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे एंडिंग होती है और कहता है कि I hope you will not resist of my views.
सॉरी, कहता है I know you have found some of my views offensive. I hope you will not resist my attempt to shake you by the hand. But why are you reaching into your jacket, sir? I detect a glint of metal. Given that you and I are now bound by a certain shared intimacy, I trust it is from the holder of your business cards. और यहाँ पे इसकी एंडिंग हो जाती है। यहाँ पे ये क्या कहा कि मुझे पता है कि आपको मेरे कुछ व्यूज जो है वो ऑफेंसिव लगे होंगे, लेकिन मुझे लगता है कि आप मेरे से हाथ मिलाने में इनकार नहीं करेंगे। सर आप अपनी जैकेट के अंदर हाथ क्यों डाल रहे हैं? अब उसको जैकेट से एक चमक नजर आई है। चमक किस चीज की है हमें नहीं पता। कहता है मुझे लगता है ये बिजनेस कार्ड्स होंगे। लेकिन अब यहाँ पे राइटर ने रीडर को सोचने में मजबूर किया, खुद ही सोचे क्या वो चमक जो है वो एक पिस्टल की है, क्या वो एक स्ट्रेंजर, एक सीआईए का पर्सन था, वो स्ट्रेंजर कौन था, कहाँ से आया, क्यों आया, कुछ नहीं पता। रीडर अब यहाँ पे सोचेगा, रीडर सोचेगा यहाँ पे कि माइट भी वो गोली चला, चलाने, निकालने, निकालने लगा मारने के लिए, ठीक है, सो ऑन। यहाँ पे इसकी एंडिंग हुई। तो हम लोगों ने यहाँ पे जो मेन चीज देखी है, जो हमने इसमें थीम्स देखे, वो आइडेंटिटी क्राइसिस का, पेट्रियोटिज्म का, पोस्ट 9/11 यूनाइटेड स्टेट का, सक्सेस का, रेसिज्म एंड फंडामेंटलिज्म का थीम देखा, लव का, अमेरिकन इंपीरियलिज्म का, man and society, conflict and culture, meritocracy and its hypocrisies, power and status, reliability of the narrator, grief, the inability to help, sympathy, listening to a story and understanding a person. ये इसके इंपॉर्टेंट थीम्स थे। जो सिंबल्स हैं इसके इंपॉर्टेंट वो है एक चंगेज का कैरेक्टर, चंगेज पाकिस्तान को सिंबलाइज कर रहा है और पाकिस्तानी को रिप्रेजेंट कर रहा है कि पाकिस्तानी टेररिस्ट नहीं है। एरिका कैरेक्टर, एरिका जो है अमेरिका को सिंबलाइज कर रही है कि किस तरह से अमेरिका ने एरिका को, सॉरी, एरिका ने चंगेज को यूज किया, ठीक, in the name of Chris, अपनी मेमोरीज को बर्न करने के लिए। इस तरह से अमेरिका जो है पाकिस्तानी लोगों को यूज कर रहा है किसके लिए, अपनी जो अथॉरिटी है उसको डोमिनेट करने के लिए और दूसरों को क-, अ, क्या कर-, अ, क्या कहते हैं उसको क्लोनाइज्ड करने के लिए। ए, और जॉन बतिस्ता ये कैरेक्टर जो सिंबॉलिक है, द, अ, सिंबॉलिक है किस तरह से, क्योंकि इसने रियलाइजेशन दी थी चंगेज को। बियर्ड, बियर्ड जो आइडेंटिटी को इंडिकेट कर रही है, चंगेज का और एरिका का रिलेशनशिप जो है वो इंडिकेट कर रहा है अमेरिका का पाकिस्तान के साथ रिलेशनशिप को। अंडरवुड सेप्शन जो है ये भी यूएस और उसकी पावर को इंडिकेट कर रहा है, सिंबलाइज कर रहा है और कॉलोनियलिज्म को सिंबलाइज कर रहा है। Fall of twin towers American domination के फॉल को सिंबलाइज कर रहा है। टी यहाँ पे इंटीमेसी, कल्चर एंड फ्रेंडशिप को सिंबलाइज करे। लेकिन जब हम स्टार्ट में देखते हैं नॉवल के, जब वो, अ, बड़ा अजीब फील करता है स्ट्रेंजर उस, उस टी को लेने से और चंगेज कहता है हम कप को एक्सचेंज कर लेते हैं, तो वहाँ पे पॉइजन को सिंबलाइज कर रही है कि किस तरह से जो स्ट्रेंजर्स हैं वो पैरानॉइड हैं, अ, अबाउट बीइंग पॉइजनड, ठीक है। स्ट्र-, जो चंगेज का स्कार है एक एम्बिवेलेंट सिंबल है जो कि इविल को भी सिंबलाइज कर रहा है और इनोसेंस को भी सिंबलाइज कर रहा है, जो कि सिंबलाइज कर रहा है कि इसके ऊपर अटैक किया गया और सिंबलाइज कर रहा है कि अटैक से बच के भी आया, क्योंकि ये स्कार डार्क है, डार्क होने की बेस पे जो डार्क कलर है वो इविल को सिंबलाइज करता है। एनी हाउ इस स्कार की बहुत ज़्यादा इंटरप्रिटेशन है, मैं आपको सजेस्ट करूँगी आप खुद से रीड आउट कर लीजिएगा क्योंकि लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो गया है। फिर भी जो मोस्ट वैलिड इंटरप्रिटेशन दी जाती है इसके अबाउट वो यही दी जाती है कि ये इनोसेंस को सिंबलाइज कर रहा है चंगेज़ के, कि माइट बी जब ये एंटी अमेरिकन लेक्चर्स दे रहा था तो हो सकता है उस दौरान इसके ऊपर किसी ने अटैक किया हो। ठीक हो गया। और दूसरा पॉइंट दिया जाता है जब उसने कहा था कि मेरे पास एक मोल्टन वैक्स यानी कि एक कैंडल थी, कैंडल की वैक्स गिर गई, उसे, उससे ये जला है, तो हो सकता है ये चंगेज़ ने झूठ बोला हो, इंटरप्रिटेशन है ना, क्योंकि हो सकता है चंगेज़ ने झूठ बोला हो, अगर ये जला होता तो ये स्कार इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट ना होता जितना इसको हाईलाइट किया गया। तो इन अ नटशेल हम लोगों ने जो समझा है इससे यही समझा है कि चंगेज़ जो था वो अमेरिका को बड़ा आइडलाइज करता था, न्यूयॉर्क को बड़ा आइडलाइज करता था, उसने अमेरिकन ड्रीम बना रखा था। जब वो अमेरिका में गया और वहाँ पे जाके जब 9/11 का अटैक हुआ, उसके बाद जो इसने देखा, प्रेजुडिस देखे, डिस्क्रिमिनेशन देखा, एक्सप्लॉयटेशन देखा, इसके बाद इसको रियलाइजेशन हुई कि अमेरिकन ड्रीम तो एक फेलियर है, इसकी कोई रियल एग्जिस्टेंस नहीं है। और उसके बाद इसने रेजिस्टेंस अपनी शो की, इसने बियर्ड रख ली, बियर्ड रखने के बाद इसने अपनी पोस्ट से रिजाइन कर दिया, पाकिस्तान आ गया, लेक्चरर बन गया और उसने एंटी अमेरिकन लेक्चर्स देना शुरू कर दिए। I hope ये लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। दुआओं में खास याद रखिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।